Tiger के बारे में हैरान कर देने वाले रोचक तथ्य। दोस्तों, बाघ को भारत का राष्ट्रीय पशु भी बोला जाता है, जो कि दिखने में काफी ज्यादा खूंखार और बहुत ही ज्यादा ताकतवर होता है। रिपोर्ट्स की माने तो बाघ शेर से भी ज्यादा खतरनाक और शेर से भी ज्यादा खूंखार होता है और ताकत के मामले में भी शेर से ज्यादा शक्तिशाली होता है। ऐसा नहीं है कि बाघ केवल भारत का ही राष्ट्रीय पशु है। बाघ भारत के अलावा बांग्लादेश, मलेशिया, दक्षिण कोरिया का भी राष्ट्रीय पशु है और पूरी दुनिया में सबसे ज्यादा बाघ भारत, नेपाल, भूटान, कोरिया, अफगानिस्तान और इंडोनेशिया में ही पाए जाते हैं। आज की इस वीडियो में जानते हैं बाघ से जुड़े हैरान करने वाले रोचक तथ्यों के बारे में जो आज से पहले शायद ही आपने कभी सुना होगा। एक बाघ का वजन लगभग 200 किलोग्राम तक हो सकता है। आपको जानकर काफी ज्यादा गर्व होगा कि दुनिया में सबसे ज्यादा बाघ हमारे देश भारत में ही पाए जाते हैं। एक बाघ अपने भार का पांचवा हिस्से के बराबर खाना खा सकता है। एक बाघ शेर के बाद दूसरा सबसे तेज दहाड़ने वाला जानवर है। एक बाघ की औसतन आयु 10 से 12 वर्ष होती है। हर साल करीब दस हजार से ज्यादा लोग बाघों के हमले से मारे जाते हैं। एक नॉर्मल बाघ एक दिन में 50 किलो तक मांस खा सकता है। सुमात्रन Tiger की प्रजाति दुनिया की सबसे दुर्लभ Tiger की प्रजाति है, जिसके पूरे दुनिया में 400 से भी कम बाघ मौजूद है। एक नॉर्मल बाघ की दहाड़ को तीन किलोमीटर दूर से सुना जा सकता है। वहीं एक शेर की दहाड़ को आठ किलोमीटर दूर से सुना भी जा सकता है। बाघ को शेर की तुलना में ज्यादा फुर्तीला और ज्यादा ताकतवर माना गया है। एक बाघ के शरीर पर 100 से भी ज्यादा धारियां होती हैं। बाघों के शरीर की धारियां हम इंसानों की उंगलियों के फिंगरप्रिंट की तरह अलग अलग होती हैं, यानी कि हर एक बाघ के शरीर की धारियां यूनिक होती हैं। एक बाघ की दौड़ने की रफ्तार पैंसठ किलोमीटर प्रति घंटे तक हो सकती है। बाघ अच्छे तैराक भी होते हैं और ये पानी में भी अपने शिकार को दबोच सकते हैं। एक Tiger बिना कुछ खाए पिए दो से तीन सप्ताहों तक जीवित रह सकता है। रिसर्च के अनुसार बाघों की याददाश्त इंसानों से ज्यादा तेज मानी गई है। एक बाघ की जीभ पर काफी सारे रेशेदार कड़क बाल होते हैं। अगर एक बाघ आपको गलती से भी चाट ले तो आपकी चमड़ी भी बाहर निकल सकती है। एक मादा बाघ एक बार में तीन से चार बच्चों को जन्म देती है, जिन्हें शावक बोला जाता है। बाघ के नवजात बच्चे जन्म के सात दिनों तक पूर्णतया अंधे होते हैं। बाघ अपनी पूंछ का इस्तेमाल दूसरे बाघों से संवाद करने के लिए भी करता है। एक Tiger के पंजों को काफी ज्यादा स्ट्रांग माना गया है, क्योंकि एक Tiger अपने पंजों से बड़े से बड़े शिकार की खोपड़ी तोड़ सकता है। एक Tiger पेड़ पौधों और घास पर पेशाब करके अपने क्षेत्र को डिसाइड करता है और अपने क्षेत्र में दूसरे बाघों को आने नहीं देता है। आपको जानकर हैरानी होगी, Tiger के पैर इतने मजबूत होते हैं कि ये जानवर मृत्यु होने के बाद भी अपने पैरों पर कुछ समय के लिए खड़ा रह सकता है। Tiger के कान के पीछे सफेद रंग के गोल धब्बे हैं, इन्हें ओसेली कहा जाता है। बाघ की गर्जना में बहुत ध्वनि उत्पन्न होती है। ये जीव 16 हर्ट्ज तक ध्वनि उत्पन्न करने की क्षमता रखते हैं।
इसकी तेज गर्जना को तीन किलोमीटर की दूरी तक आसानी से सुना जा सकता है। फ्रेंड्स, आशा है आपको Tiger के बारे में रोचक तथ्य रुचिकर लगे होंगे। जानकारी पसंद आने पर आप इसे लाइक, शेयर और सब्सक्राइब जरूर करें। धन्यवाद।